आज के लेक्चर में हम chapter-5 quadratic equation की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। Exercise 5G। Exercise 5G के दो क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके हैं। ये है हमारा third question. A plane flies a distance of 1600 kilometer at a certain speed. On the return journey, due to a bad weather, as the speed was reduced by 40 kilometer per hour. It took 1 hour 40, 1 hour 20 minute more than the onward journey. Find the speed of onward journey. ठीक है, एक प्लेन है जो 1600 किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर रही है और उसकी कुछ सर्टेन स्पीड है, तो लेट करते हैं कि जाते समय यानी ऑनवर्ड जर्नी क्या है, ये कोई प्लेन है, यहाँ तक पहुँच रही है, ये यहाँ तक जा रही है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, 1600 किलोमीटर। ये यहाँ तक गई और यहाँ पर जाने के बाद वो जब रिटर्न करेगी तो उसकी स्पीड कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? ड्यू टू बैड वेदर। तो जब जा रही है तो उसकी स्पीड हम लेट करते हैं x kilometre per hour. Let the speed of onward journey, journey कितनी है, x kilometre पर आवर। ये हमने लेट किया कि x kilometre पर आवर होगी। और डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस है यहाँ पर 1600 किलोमीटर, ये यहाँ पर हो गया। नेक्स्ट देखें, जब वो रिटर्न कर रही है तब उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, जब वो रिटर्न कर रही है तब स्पीड क्या हो जाएगी, स्पीड ऑफ प्लेन, या यहाँ लिखें स्पीड ऑफ रिटर्न जर्नी। जब वो रिटर्न कर रही है तो उसकी स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर कम हो जा रही है। पहले वो x kilometre पर आवर से जा रही थी, 40 किलोमीटर कम हो गई, यानी x minus 40 kilometre per hour. ये हो गई रिटर्न जर्नी की, जर्नी की स्पीड। डिस्टेंस, डिस्टेंस तो उतना ही रहेगा, यहाँ से यहाँ तक गई फिर यहाँ से वापस आ गई तो डिस्टेंस वही है, कितना है 1600 किलोमीटर। ये हो गई डिस्टेंस। अब देखिए टाइम निकाल लेंगे यहाँ से और टाइम निकाल लेंगे यहाँ पर भी, दोनों जगह टाइम निकाल लेंगे। हमें फॉर्मूला पता है, क्या पता है कि स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, और स्पीड यहाँ पर है x, distance है 1600 टाइम है निकालना हमें, तो ये इधर चला जाएगा और x नीचे आ जाएगा। तो यहाँ से टाइम क्या आ गया, 1600 अपॉन x। सेम यहाँ पर भी 1600 अपॉन x, तो यहाँ हो जाएगा 1600 अपॉन x माइनस फोर्टी। समझ में आया ये चीज़? देखिए जैसे हमने यहाँ डिस्टेंस रखा 1600 और टाइम निकालना है, स्पीड क्या है x माइनस ट्वेंटी, ट्वेंटी है ना, अच्छा फोर्टी है, फोर्टी, तो टाइम यहाँ पर जाएगा मल्टीप्लाई में और ये मल्टीप्लाई से यहाँ आएगा डिवाइड में, तो इसके लिए टाइम ये हो गया। यहाँ पर आर में, तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी दोनों टाइम आर में ही होंगे। यहाँ क्या कह रहा है कि अगर ये स्पीड कम कर देता है 40 kilometre per hour, return journey में अगर 40 किलोमीटर पर आवर स्पीड कम हो जाती है तो 1 आवर 20 मिनट ज़्यादा समय लगता है। पहले इतना टाइम लग रहा था और फिर जब वो रिटर्न कर रही है तो कितना ज़्यादा लग रहा है, 1 आवर 20 मिनट ज़्यादा लग रहा है। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, ये बड़ा होगा टाइम, ये बड़ा होगा या ये बड़ा होगा, टाइम ये बड़ा होगा या ये। यहाँ पर कह रहा है अगर वो, अगर वो स्पीड 40 किलोमीटर पर आवर कम हो जाती है तो ये टाइम क्या हो रहा है, ज़्यादा लग रहा है, 1 hour 20 minute more than the onward journey. Onward journey से ज़्यादा समय लग रहा है, ज़्यादा समय लग रहा है यानी ये टाइम बड़ा हुआ, ये टाइम छोटा हुआ, तो ये टाइम बड़ा हुआ तो करेंगे 1600 अपॉन एक्स माइनस फोर्टी, ये टाइम बड़ा, बड़ा माइनस छोटा करते हैं तो ये रहा छोटा, इज इक्वल टू यहाँ क्या आएगा, जितना इन दोनों का टाइम गैप होगा, कितना है 1 आवर 20 मिनट। ये चीज़ समझ में आया, किसको ब-, पहले लिखना है किसको बाद में लिखना है, समझ में आया? देखिए फिर से एक बार बता दें, जैसे 1/2 है या 1/3 है, यहाँ पर अगर न्यूमरेटर सेम रहता है तो नीचे जो छोटा है वो बड़ा हो जाएगा, हो जाएगा ना। उसी तरीके से न्यूमरेटर दोनों का सेम है, कौन छोटा है, x या x minus forty, x minus forty छोटा हो जाएगा तो ये बड़ा और बड़ा में से छोटा माइनस होता है। समझ में आया?
यहाँ कितना है? वन आवर ट्वेंटी मिनट। तो अब वन आवर ट्वेंटी मिनट को हमें आवर में चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये ट्वेंटी यहाँ लिखा हुआ है। तो वन आवर ट्वेंटी मिनट, ट्वेंटी को आवर में, तो मिनट को अगर आवर में चेंज करना है तो सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे। ये यहाँ पर one by three, one plus one by three, ये three, three plus one four by three, क्या आ गया? Four by three. Time gap कितना है? फोर बाय थ्री आवर का। ये हुआ सिक्सटीन हंड्रेड कॉमन ले लेंगे, यहाँ हो जाएगा one by x minus forty minus one by x, यहाँ हो गया फोर बाय थ्री। ये यहाँ मल्टीप्लाई में इधर जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, तो four by three into sixteen hundred इधर हो जाएगा, एलसीएम ले लेंगे इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो x into x minus forty, one into x, x बीच में है माइनस, वन इंटू ये नंबर, तो एक्स माइनस फोर्टी। एक चीज़ यहाँ ध्यान रखना है, जब यहाँ माइनस हो तो जब ये सेकंड चीज़ लिख रहे होंगे तो यहाँ ब्रैकेट ज़रूर लगाना है। अब सॉल्व करें इसे, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ ये फोर, ये फोर, ये हो गया वन अपॉन फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व हंड्रेड। यहाँ क्या आ जाएगा, x minus x minus minus plus forty upon x into x, x square minus forty x, ये हो गया। P by Q R by S है, पी इंटू ये नंबर फिर आर इंटू ये नंबर, तो इसका इसके साथ मल्टीप्लाई तो x square minus forty x, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई तो यहाँ पहले एक्स माइनस एक्स कैंसिल हो गया, forty into twelve hundred, x square minus forty x, ये प्लस में इधर आएगा माइनस में, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट और तीन जीरो है, ये यहाँ पर हो गया। अब इसे सॉल्व करेंगे फॉर्मूला मेथड से। तो फॉर्मूला क्या होता है देख लेते हैं। फॉर्मूला मेथड क्या हो जाएगा, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस बी कितना है, माइनस फोर्टी, बी का स्क्वायर यानी माइनस फोर्टी का square minus four into A क्या है वन, सी क्या है माइनस फोर एट और तीन बार जीरो लगे हुए हैं, अपॉन टू ए, ए क्या है वन, ये यहाँ पर हो गया minus minus plus, plus minus under root, ये यहाँ पर हो गया सिक्सटीन हंड्रेड, माइनस माइनस हो गया प्लस, तीन जीरो है, एट फोर जो thirty two, three carry, four four जो सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ये यहाँ पर हो गया अपॉन टू। सॉल्व करेंगे, ये फोर्टी, दो जीरो लग गए और ये सिक्स हो गया, ये थ्री हो गया, ये नाइन हो गया, ये वन अपॉन में टू हो गया, ये चीज़ आया। अब इसका फैक्टराइजेशन करें, फैक्टर निकालें इसका, one nine three six double zero, five three जो फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, फाइव एट जो फोर्टी, यहाँ पर थ्री आ गया, फाइव सेवन जो थर्टी फाइव, वन आ गया, टू और ये ज़ीरो। फिर फाइव से करें तो फाइव सेवन जो thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, five seven जा थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन, टू आ गया तो फाइव फोर जा ट्वेंटी टू, फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब फोर से करते हैं तो फोर वन जा फोर, फाइव सिक्स सेवन, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, वन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। फिर फोर से करें तो फोर फोर जा सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, फोर एट जा थर्टी टू, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर एट्टी फोर किसका स्क्वायर होता है ट्वेंटी टू का, तो twenty two, twenty two, twenty two, one, ये यहाँ पर हो गया। आया समझ में? अब यहाँ पर क्या करना है हमें, यहाँ अंडर रूट, अंडर रूट यानी टू टू का पेयर, तो एक पेयर ये बना, एक पेयर ये बना, एक पेयर ये बना, यहाँ से बाहर आया फाइव, यहाँ से बाहर आया फोर और यहाँ से बाहर आया ट्वेंटी टू। फाइव फोर जो ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी टू, टू टू जो फोर, टू टू जो फोर और जीरो। इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, क्या आया हमारा फोर फोर्टी, क्या आया फोर फोर्टी, ये पूरा हमारा क्या आ गया इसकी जगह फोर फोर्टी, फोर फोर्टी लिखेंगे, फोर फोर्टी अपॉन टू, एक बार प्लस और एक बार minus, forty plus four forty upon two और forty minus four forty upon two, यहाँ पर आ जाएगा four eight zero upon two, तो यहाँ आएगा टू टू जा फोर, टू फोर जा एट और ज़ीरो। यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस में आंसर आएगा minus four hundred upon two और यहाँ से आएगा माइनस टू हंड्रेड, जो कि हमें पता है कि x कभी भी निगेटिव नहीं होगा, यानी यहाँ x हमने क्या लिखा, स्पीड ली हुई है और स्पीड कभी निगेटिव नहीं होगा तो वो कैंसिल हो गया। यहाँ से आंसर क्या आया, x की वैल्यू आ गई 240। हमें क्या फाइंड करना था, find the speed of onward journey journey. Let the speed of onward journey कितनी है, x kilometre per hour. तो यहाँ से x की वैल्यू आ गई 240, तो यहाँ 240 किलोमीटर पर आवर हमारा आंसर हो गया। क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, नोट कर लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। फोर्थ क्वेश्चन है, a plane travels at a distance of 1200 kilometer at a certain speed, but on return trip its speed was increased by 80 kilometer per hour and hence it took 30 minutes less than onward journey. Find the original speed. जैसे हमारा थर्ड क्वेश्चन था सेम वैसा ही है। यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे, ओरिजिनल स्पीड को लेट करते हैं कि वो x है। Let the original speed be x kilometre per hour. ये एक प्लेन है जो कितना डिस्टेंस कवर कर रही है, 1200 किलोमीटर। तो यहाँ डिस्टेंस कितना हो गया, 1200 किलोमीटर डिस्टेंस हो गया। टाइम क्या हो जाएगा, टाइम क्या हो जाएगा, यहाँ हमें पता है स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड यहाँ x है, डिस्टेंस यहाँ 1200 है, तो टाइम क्या हो जाएगा, t यहाँ डिवाइड में इधर गया मल्टीप्लाई में, ये हो गया, x यहाँ मल्टीप्लाई में इधर आएगा डिवाइड में, टाइम क्या आ गया 1200 अपॉन एक्स आर, ये यहाँ पर आ गया। अब नेक्स्ट क्या है, बट ऑन रिटर्न ट्रिप, जब वो रिटर्न कर रही है तो उसकी स्पीड इंक्रीज हो जा रही है। कितनी इंक्रीज हो रही है, 80 किलोमीटर। तो यहाँ पर रिटर्न ट्रिप की स्पीड कितनी है, 80 किलोमीटर ज़्यादा है, यानी पहले x थी उसमें 80 किलोमीटर ज़्यादा, ये हो गया। एंड इसकी वजह से 30 मिनट कम टाइम लग रहा है। स्पीड उसने बढ़ा दी, स्पीड बढ़ गई तो टाइम कितना कम लग रहा है, 30 मिनट कम लग रहा है। डिस्टेंस दोनों के सेम है, कितने हैं डिस्टेंस, 1200 लिख लिया डिस्टेंस।
यहाँ टाइम हमने निकाला तो यहाँ पर भी टाइम हम निकाल लेते हैं। कितना टाइम हो जाएगा, स्पीड कितनी है एक्स प्लस एट्टी, डिस्टेंस कितना है ट्वेल्व हंड्रेड, टाइम इधर गया डिस्टेंस और ये स्पीड नीचे आ गया। टाइम कितना हुआ twelve hundred upon x plus eighty R. ये यहाँ पर हो गया। अब देखिए ये यहाँ speed distance time, speed distance time, ये ओरिजिनल है जब जाते समय ऑनवर्ड जर्नी के समय, और ये रिटर्न ट्रिप है, रिटर्न जब वापस कर रहा है तब के लिए है। यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि ये जो थर्टी मिनट है, ये जो थर्टी मिनट है सबसे पहले इसको आवर में चेंज कर लें। तो थर्टी मिनट यानी हाफ आवर, बहुत सिंपल। जब फोर्टी था या फिफ्टी तो उसे चेंज करना पड़ रहा था, बट यहाँ पर तो बहुत इजी है। थर्टी मिनट सबको पता है कितना हो जाएगा, हाफ आवर। तो थर्टी मिनट यानी हाफ आवर, हाफ हो गया। अब देखिए यहाँ पर twelve by x, twelve hundred by x, twelve hundred by x plus eighty, कौन बड़ा होगा, ये वाला टाइम ज़्यादा है कि ये वाला टाइम? दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तरीका देखिए, जब उसने स्पीड बढ़ाई तो टाइम उसको थर्टी मिनट कम लगा, स्पीड इसने बढ़ाया तो ये टाइम कम लगा, तो ये टाइम कम है, ये ज़्यादा है। इस तरीके से समझ में आ गया। या तो देखिए न्यूमरेटर न्यूमरेटर दोनों का सेम है, तो जो डिनोमिनेटर छोटा होता है वही बड़ा हो जाएगा। ये दोनों अगर सेम है न्यूमरेटर तो डिनोमिनेटर में चेक करना है, जो छोटा होगा वही बड़ा हो जाएगा। ये छोटा है ये बड़ा हो जाएगा। ये यहाँ पर हो गया। यहाँ ट्वेल्व हंड्रेड को कॉमन ले लेंगे, one by x minus one by x plus eighty, twelve hundred, और ये ट्वेल्व हंड्रेड क्या है, मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। यहाँ एलसीएम लेंगे तो x plus eighty into x, तो x into x plus eighty, ये इसके साथ मल्टीप्लाई तो x प्लस एट्टी बीच में minus x into one x हो गया, plus x minus x cancel, क्या आया यहाँ से eighty by x plus x into sorry eighty, तो यहाँ पर पहले हम एट्टी लिख लेते हैं, x into x plus eighty x is equal to इधर क्या है one by two into twelve hundred, ये हो गया। अब यहाँ क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, वन इंटू ये नंबर, एट्टी इंटू ये नंबर, तो वन इंटू ये नंबर यानी x square plus eighty x, इधर eighty into two into twelve hundred, ये हो गया। ट्वेल्व टू जो ट्वेंटी फोर, ये यहाँ पर एट्टी, फोर एट फोर जो थर्टी टू, थ्री कैरी, एट टू जो सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, और यहाँ पर तीन जीरो है, ये हो गया। X square plus eighty x, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये माइनस में कर दिया और इधर गया जीरो, ये इधर है ना, इस साइड आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ये हो गया। फॉर्मूला लगाएंगे तो x is equal to minus b, minus क्या है eighty plus minus under root eighty का square minus four into a क्या है वन, सी क्या है ये नंबर अपॉन टू ए, ए क्या है वन, ये यहाँ पर हो गया। अब यहाँ पर x is equal to minus eighty plus minus eighty का स्क्वायर एट का हो जाएगा सिक्सटी फोर और ये एक ज़ीरो तो यहाँ दो ज़ीरो हो जाएंगे, माइनस माइनस प्लस तीन जीरो पहले लगा दें, फोर टू जा एट, नाइन फोर जा thirty six, three carry, four one जा फोर, फाइव सिक्स सेवन, ये यहाँ पर हो गया अपॉन टू इंटू वन क्या हो जाएगा टू। सॉल्व करें इसे, minus eighty plus minus add हो जाएगा तो ये दो जीरो और ये फोर, एट फोर ट्वेल्व, ये सेवन और ये सेवन अपॉन में है टू। अब यहाँ पर seven seven two four double zero का हमें फैक्टर निकालना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर डबल ज़ीरो है तो इसको लिख सकते हैं x is equal to minus eighty plus minus under root seven seven two four into ten into ten लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं कि नहीं। देखिए यहाँ पर दो जीरो है तो टेन इंटू टेन लिख सकते हैं, हो गया। अब यहाँ अंडर रूट है तो यहाँ से टेन क्या होगा, टेन का पेयर बनेगा और टेन अंडर रूट से बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे x is equal to X is equal to minus eighty plus minus ten बाहर आ गया, बचा यहाँ अंदर seven seven two four upon two. तो यहाँ हमें सेवन सेवन टू फोर का फैक्टर निकालना है। अगर हम पूरा seven seven two four double zero का फैक्टर निकालते हैं तो बहुत लंबा जाता है, इसलिए यहाँ कर दिए हैं। सेवन सेवन टू फोर का हम फैक्टर निकाल लें। अब या तो यहाँ फैक्टर निकाल लें या हमें फॉर्मूला पता है निकालने का, उसको निकाल सकते हैं। तो देखिए फॉर्मूला से एक ट्रिक से बता देती हूँ। अगर यहाँ अंडर रूट है तो पीछे से टू टू का पेयर बनाना है हमें। पेयर बन गया। पेयर बनाने के बाद यहाँ दो बॉक्स हैं तो दो बॉक्स बना लीजिए। यहाँ क्या लिखा है? फोर। क्या लिखा है? फोर। तो हम देखते हैं स्क्वायर, स्क्वायर करते हैं नंबर का जिसका यूनिट डिजिट फोर आए। पहला तो है, या तो टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, या एट का स्क्वायर करेंगे, एट एट सिक्सटी फोर यानी फोर आया। ये हो गया। अब सेवेंटी सेवन को देखना है तो किसका स्क्वायर करें, वो या तो सेवेंटी सेवन का इक्वल हो या इससे छोटा हो, बड़ा नहीं होना चाहिए, या तो इक्वल हो या इससे छोटा हो। तो देखें एट एट जो सिक्सटी फोर होता है और नाइन नाइन जो एट्टी वन, एट्टी वन बड़ा हो गया तो पीछे जाएंगे एट, एट एट जो सिक्सटी फोर। अब दो ऑप्शन है, या तो ये एट्टी टू का स्क्वायर होगा या तो ये एट्टी एट का स्क्वायर होगा, या एट्टी टू का स्क्वायर है या एट्टी एट का स्क्वायर है। चेक कर लेंगे एट्टी एट के स्क्वायर में तो यहाँ हो जाएगा, या एट्टी टू का चेक चेक कर लें, क्या हो जाएगा, फोर सिक्सटी फोर, एट टू जो सिक्सटीन टू जो थर्टी टू, यानी फोर टू सेवन सिक्स। ये आ रहा है एट्टी टू का स्क्वायर, यानी ये हमारा ऑप्शन कट गया, ये हो जाएगा एट्टी एट का square. Seven seven two four eighty eight का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से लिखेंगे टेन और ये आ गया हमारा एट्टी एट। ये है हमारा ट्रिक। अगर आपको फैक्टर से करना है, फैक्टराइजेशन से, तो फैक्टराइजेशन से कर सकते हैं। यहाँ एक बता दिए हैं क्योंकि बहुत से बच्चों को अगर फैक्टराइजेशन बहुत लंबा मेथड लगता हो तो ऐसे आप कर सकते हैं। ये यहाँ पर हो गया एट्टी एट इंटू टेन, तो यहाँ हो जाएगा एट एट डबल जीरो। एक बार प्लस करेंगे और एक बार माइनस अपॉन टू, और x is equal to minus eighty minus eight eight double zero upon two. ये वाले को देखिए minus eighty minus eight eight zero, यानी यहाँ पर माइनस में आएगा तो ये ऑप्शन कट गया। इसे सॉल्व ही नहीं करना, जब दिख ही रहा है कि माइनस में आएगा, निगेटिव आएगा, तो ये चेक ही नहीं करना हमें। और हमें पता है हमने x क्या लिया है, स्पीड, और स्पीड निगेटिव नहीं होगी तो ये कट गया हमारा। अब ये ऑप्शन बचा, अब यहाँ से चेक कर लेंगे क्या है x की value, x is equal to यहाँ हो जाएगा एट हंड्रेड, ये हो गया। अब यहाँ से कट जाएगा तो आ जाएगा 400। X की वैल्यू क्या आ गई? 400। हमें निकालना क्या था? Find the original speed. Original speed निकालनी थी। ओरिजिनल स्पीड हमने लेट किया था x किलोमीटर पर आवर और x की वैल्यू आ गई 400, यानी 400 किलोमीटर पर आवर हो गया हमारा आंसर। क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं? नोट कर लीजिए। यहाँ से ये फोर्थ क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम फिफ्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching this lecture.